नमस्कार दोस्तों, एक नए वीडियो में फिर से आपका स्वागत है। आज सभी देशवासियों को रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, वीडियो में अगर नए हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो पसंद आया तो लाइक और कमेंट जरूर करेंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको दशाश्वमेध घाट से लेकर काशी विश्वनाथ कॉरिडोर तक के नज़ारे दिखा दूंगा और चलिए देखते हैं कि किस प्रकार के नज़ारे हैं घाट पे।
चलेंगे भैया।
सभी नावें अभी करीब करीब घाट से लगी हुई हैं। अभी भी आप देख पा रहे हैं घाट पर कीचड़ सीढ़ियों पर स्थित, सफाई कहीं कहीं हुई है, कहीं कहीं सफाई चल रही है। देख पा रहे हैं उस तरफ जाने के लिए अभी भी रास्ता क्लियर नहीं हुआ है एक घाट से दूसरे घाट जाने के लिए। देख रहे हैं अभी भी मिट्टी यहाँ से हटाई नहीं गई है। नीचे का दृश्य आप देख पा रहे हैं सामने। देख रहे हैं किस प्रकार लहरें उठ रही हैं। कॉरिडोर की तरफ जाने वाली रास्ते अभी उतने पूरी तरीके से खुले नहीं हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि कुछ लोग आ रहे हैं जहां से वहां अभी भी पानी लगा हुआ है। सामने Kashi Vishwanath corridor phase two और यहाँ आप देख पा रहे हैं वीडियो में लोगों को घाट की सीढ़ियों के पास से जाते हुए।
और ये देख रहे हैं नाव किस प्रकार नदी में जा रही है, तो लहरें उठ रही हैं खतरनाक तरीके से, इसलिए अभी भी नाव में सफ़र करना या घूमना खतरे से खाली नहीं है। बहुत ही कम नावें अभी चल रही हैं गंगा नदी में। जल स्तर गंगा नदी में लगातार कम हो, होता हुआ, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। चलिए आगे की तरफ चलते हैं, कॉरिडोर की तरफ, और वहां से आपको दृश्य दिखाते हैं। देख पा रहे हैं इस तरफ ये मीर घाट का दृश्य आप देख रहे हैं। यहाँ जल स्तर कम होता हुआ आपको दिखाई देगा। सामने मीर घाट। चलिए हम ऊपर से किनारे किनारे चलते हैं कॉरिडोर की तरफ और वहाँ का दृश्य आपको दिखाते हैं। देख रहे हैं घाट की सीढ़ियाँ अब आपस में मिलती हुई थोड़ी थोड़ी। ये आप देख रहे हैं मीर घाट। चलिए चलते हैं कॉरिडोर की तरफ ऊपर से। देख रहे हैं काफ़ी खतरनाक पतला सा जगह है, इसी पर पैर रखते हुए आगे जाना है। फिर इस प्रकार थोड़ा सा चढ़ाई चढ़ के और यहाँ से हमको, जहाँ से आप देख पा रहे हैं, यहाँ से हमको ऊपर चढ़ना है और फिर आगे बढ़ना है। ये अभी जाने का रास्ता है क्योंकि संपर्क अभी पूरी तरीके से नहीं हुआ है घाटों का आपस में।
और ये जगह ऐसा है, घाट के ऊपरी हिस्सा और नीचे से आने जाने का रास्ता लोगों के लिए। देख रहे हैं आप पूरे गंगा नदी में अभी आपको थोड़े बहुत नाव का संचालन अभी आपको दिखाई देगा, क्योंकि अभी भी सुरक्षा की दृष्टि से नाव में बैठना बहुत ही खतरनाक है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जगह जगह आपको नाव में बैठे हुए लोग दिख जाएंगे और सुरक्षा उपकरणों के साथ, जैकेट के साथ देख पा रहे हैं। चलिए हम यहाँ से ऊपर से कॉरिडोर की तरफ चलते हैं। ये रास्ता देख पा रहे हैं आप, काफ़ी हद तक जो है यहाँ जल स्तर कम हो गया है। सीढ़ियाँ नहीं दिखाई दे रही, लेकिन आने जाने का रास्ता क्लियर होते जा रहा है। और ऐसे ही रहा तो दो चार दिन में सभी घाट आपस में करीब करीब जुड़ जाएंगे और आना जाना लोगों का शुरू हो जाएगा एक घाट से दूसरे घाट तक। ये हम आ गए हैं ललिता घाट और ये आप ऊपर देख पा रहे हैं श्री पशुपतिनाथ मंदिर के पास स्थित पीपल के पेड़ को। और ये सामने आप देख रहे हैं कॉरिडोर फेस टू का भाग। अभी भी यहाँ पर कीचड़ की सफाई नहीं हुई है, काफ़ी मिट्टी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं काफ़ी नीचे चार पांच सीढ़ियाँ, गंगा जल स्तर यहाँ पर कम हो गया है कॉरिडोर की तरफ। देख पा रहे हैं बहाव काफ़ी तेज नदी में, काफ़ी तेज बहाव।
और ये आप देख रहे हैं कॉरिडोर की तरफ की सीढ़ियाँ और सामने श्रद्धालु दर्शन के लिए आए हुए हैं और इधर गंगा स्नान करने के लिए। सफाई अभी भी चलता हुआ घाट की सीढ़ियों के पास, और लेकिन आप नीचे ऐसा देख पा रहे हैं कि अभी यहाँ की मिट्टी अभी सफाई नहीं हुई है। ललिता घाट के नीचे स्थित मिट्टी वैसे की वैसी पड़ी हुई है, इसको भी जल्द से जल्द साफ कर देना चाहिए। चलिए प्रवेश द्वार से अंदर चलते हैं। ये देख रहे हैं, और फिर आपको मैं कॉरिडोर के अंदर गंगा व्यू गैलरी के पास ले आया हूँ और यहाँ से मैं आपको बाहर का दृश्य दिखाता हूँ। देख रहे हैं खूबसूरत जाली एक तरफ और दूसरी तरफ आप देखेंगे गंगा व्यू गैलरी इस तरफ। ये देख पा रहे हैं सामने आप गंगा व्यू गैलरी से बाहर का दृश्य। आप देख पा रहे हैं आज काफ़ी बादल घेरा हुआ है बनारस के आसमान में।
तो देख पा रहे हैं आप सामने मणिकर्णिका घाट। चलिए ऊपर की तरफ चलते हैं आपको लेकर। आप देख पा रहे हैं परिसर में जहां रेलिंग लगाया हुआ था स्टील का, दर्शनार्थियों के दर्शन करने के लिए लाइन से जाने के लिए, अब उसे परिसर से हटा दिया जा रहा है। यानी कि अब थोड़ा सा साफ सफाई तेजी से हो रही है। ये गेट नंबर वन, ये देख रहे हैं रेलिंग निकाल कर पूरा अलग कर दिया गया है और परिसर अब खुला खुला लग रहा है। देख रहे हैं जगह जगह सफाई काम चल रहा है अब कॉरिडोर के अंदर। ये देख रहे हैं रेलिंग पूरा निकाल के अब रख दिया जा रहा है और परिसर को बिल्कुल साफ सफाई करके ठीक किया जा रहा है, क्योंकि काफ़ी गंदा हो गया था। ये देख पा रहे हैं पूरा जिस प्रकार परिसर दिख रहा है, आपको क्लियर दिखा रहा हूँ। चारों तरफ बिल्कुल खुला परिसर, जैसा पहले था वैसा। चलिए हम भी अब बाहर की तरफ चलते हैं। दोस्तों, मैंने इस वीडियो में आपको काशी विश्वनाथ कॉरिडोर और आसपास के घाटों का नज़ारा दिखाया कि किस प्रकार जल स्तर कम होने के बाद वहाँ पर मलबा अभी भी पड़ा हुआ है, जिसे जल्द से जल्द सफाई की बहुत जल्दी आवश्यकता है। काम हो रहा है लेकिन काफ़ी धीरे धीरे। चलिए एक बार फिर आपको मैं काशी विश्वनाथ मंदिर के स्वर्ण शिखर का दर्शन कराता हूँ। ये देख पा रहे हैं काशी विश्वनाथ मंदिर के स्वर्ण शिखर को।
ऊपर में त्रिशूल, ध्वजा और ये आपको स्वर्ण शिखर और ये मंदिर के अंदर का दृश्य। चलिए दोस्तों, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। अगली वीडियो में नए अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, हर हर महादेव।
एक साल से थोड़े।